Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम स्क्वायर वाले क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है, जिसे वर्ग भी कहा जाता है, ठीक है। इसकी Sitting Arrangement आज हम पढ़ेंगे। इसमें मैंने पिछले वीडियो में आपको इनसाइड वाले क्वेश्चन करवाए थे, ठीक है, जिसमें हमने दो क्वेश्चन सॉल्व किया था। आज हम क्या करेंगे, इसके आउटसाइड वाले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये केंद्र की ओर देख रहे थे, आज हम केंद्र के बाहर की ओर वाले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसमें भी हम दो क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है। तो बिना किसी की देरी के हम चलते अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, ठीक है। आप हिंदी पे सॉल्व करते होंगे तो इसे स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, ठीक है। और अब हम जाएंगे इंग्लिश की तरफ, जिसमें मैं आप लोग को क्या करूँगी, हिंदी पे ही बोल के समझाऊंगी, ठीक है। क्वेश्चन इंग्लिश पे रहेगा, हम बोल के हिंदी पे पढ़ेंगे, ठीक है। तो इंग्लिश का क्वेश्चन ये रहा। तो हम क्या करते हैं, अब सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा हुआ, एट फ्रेंड्स, कौन कौन से दोस्त हैं, अमित, भूमि, चारू, दिव्या, फैजल, गौरव, हितेश और कुहू, ठीक है। ये आठ दोस्त हैं। क्या बोल रहा है, आर सिटिंग है ना स्क्वायर टेबल, ठीक है। ये क्या है, एक स्क्वायर टेबल में बैठे हुए हैं, ठीक है। एंड फिर दे आर फेसिंग आउटसाइड, ठीक है। वो क्या है, बाहर की ओर देखना, तो मैंने ये बता दिया। अब मैं क्वेश्चन यहाँ से चालू करूँगी क्योंकि आउटसाइड है, ठीक है। इतनी बातें समझ में, यहाँ कोई कोई दिक्कत नहीं ना, है ना। अब चलते हैं हम आगे की तरफ, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, there are three females in the group. अब क्या बोल रहा है, यहाँ पे कितनी महिलाएं हैं, तीन, ठीक है। महिलाएं को हम दर्शाते हैं फीमेल को माइनस से और एक मेल मेंबर को हम बताते हैं प्लस से, ठीक है। फीमेल को माइनस से और मेल को प्लस से। ये मैंने आप लोग को ब्लड रिलेशन में बहुत अच्छे से समझा रखा है। अगर आप लोगों ने ये वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ इसे जाकर देख लेना, ठीक है। क्या बोल रहा है कि तीन फीमेल्स हैं, ठीक है, तीन फीमेल्स है and they are not neighbour of each other, ठीक है। And they are not neighbour of each other मतलब क्या है, वो एक दूसरे की पड़ोसी नहीं है। तो फीमेल यहाँ पे अगर कोई बैठी है तो यहाँ पे कोई फीमेल नहीं आएंगी, यहाँ पे कोई फीमेल नहीं आएंगी, ठीक। तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, कोई मेल मेंबर, यहाँ पे भी कोई मेल मेंबर। अब मैं ऐसा बता सकती हूँ क्या कि यहाँ फीमेल है, उसके बाद मेल, फिर फीमेल, फिर मेल, फिर फीमेल, फिर मेल, फिर फीमेल, फिर मेल, नहीं बता सकती। इसमें क्यों नहीं बताऊंगी, क्योंकि अगर मैंने ऐसे बता दिया तो यहाँ पे कितनी फीमेल्स आ गई मेरी, चार, जबकि मुझे चाहिए कितनी, तीन, ठीक है। अगर क्वेश्चन में बोला रहा था there are four females, तो हम क्या करते हैं, and they are not neighbour of each other, तो हम क्या करते, ऐसा डेफिनेटली हम जमा सकते थे। बट यहाँ पे इसने बोल दिया कि तीन फीमेल है तो हम ये नहीं बता सकते, ठीक है। इसने बोला तीन फीमेल्स हैं, हमने बना लिया। इसने बोला एक स्क्वायर टेबल में बैठे फेसिंग आउटसाइड है, ठीक है, हमने इतना सॉल्व कर लिया। अब क्या बोल रहा है, और इसने क्या बोला था, फीमेल क्या है, नेबर नहीं है किसी फीमेल की, ठीक है।
अब क्या बोल रहा है आगे, ये कह रहा है they are not neighbour of each other तक हो गया। अब आगे ये ये कह रहा है चारू इज़ ओनली फीमेल। अब क्या पता चला मुझे चारू क्या है, एक फीमेल है, ठीक है। Charu is only female, Charu ही केवल वह महिला है who sits at the middle side, ठीक है। चारू क्या है, मिडिल साइड पे बैठी है, ठीक है। चारू क्या है, मिडिल साइड पे बैठी है। अभी इसने ये बोल दिया मिडिल साइड पे कौन बैठा है, चारू बैठी है, ठीक है। इसने ये बोला मिडिल साइड पे कौन बैठा है, चारू बैठी है, और केवल चारू ही फीमेल है, ठीक है, जो क्या है मिडिल साइड पे बैठी, मतलब मिडिल साइड पे एक फीमेल केवल चारू आ गई, अब दूसरी कोई फीमेल यहाँ पे नहीं आ सकती, तो कौन आएगा, तीन क्या रहेंगे, एक चारू आ गई और तीन क्या रहेंगे, मेल मेंबर रहेंगे, ठीक है। ये ये कहना चाह रहा है कि Charu is only female who sits at the middle side, Charu ही केवल वह महिला है जो क्या है बीच वाले साइड पे बैठी हुई है, ठीक है। तो चारू ही केवल महिला है जो बीच साइड पे बैठी, तो बाकी कोई महिला आएगी क्या, नहीं, तो बाकी क्या आ जाएंगे, मेल मेंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो चारू मिडिल साइड पे है और, और कौन है मिडिल साइड पे, तीन क्या है, मेल मेंबर है मिडिल साइड पे, ठीक है। ये लिख लिया हमने। अब क्या बोल रहा है आगे इसके, Hitesh sits second left of Faizal, ठीक है। हितेश क्या है, सेकेंड लेफ्ट है फैज़ल के। अब मैं यहाँ से क्वेश्चन चालू कर सकती हूँ क्या, बिल्कुल फैज़ल, फैज़ल के सेकेंड लेफ्ट पे कौन बैठा है, हितेश। ये राइट हो गया, आप यहाँ अपने आप को रख के देख सकते हैं, ये हो गया left, second left, first left और सेकेंड लेफ्ट पे कौन है, हितेश, ठीक है। समझ आया ये, फैज़ल के सेकेंड लेफ्ट पे कौन है, हितेश, ठीक है। तो हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं, ये मैंने बना दिया, ठीक। यहाँ पे आ गया फैज़ल, फैज़ल के सेकेंड लेफ्ट पे हितेश, ठीक है। यहाँ तक का क्लियर है। अब क्या बोल रहा है आगे, who sit second to the Kuhu, ठीक है। हितेश है, फैज़ल है, उसके बाद हु है, तो हु किसके लिए यूज़ हो गया, फैज़ल के लिए। क्या बोल रहा है, फैज़ल कहाँ बैठा है, सेकंड पे कुहू के, ठीक है। कुहू के सेकंड पे फैज़ल है, तो कुहू यहाँ पे तो हितेश बैठा है, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, कुहू। कुहू के एक और दूसरे नंबर पे कौन बैठा है, फैज़ल बैठा है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अभी क्या बोल रहा है आगे, Bhumi sit second to the Amit, ठीक है। Bhumi sit second to the Amit, Bhumi कहाँ बैठी है, अमित के दूसरे, ठीक है। Bhumi sit second to the Amit, left है राइट है हमें नहीं पता, ठीक है, लेफ्ट है राइट है हमें नहीं पता, और भूमि और अमित से कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो इसको हमने साइड पे नोट कर लिया, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, भूमि है, अमित है, उसके बाद फिर हूँ यूज़ हो गया, मतलब अमित के लिए, ठीक है। Amit is not the neighbour of male member, ठीक है। अमित, अमित नेबर नहीं है मेल मेंबर का, मतलब यहाँ पे कोई मेल मेंबर नहीं आएंगे, तो कौन आ जाएगा, अमित के बाजू पे भी कोई फीमेल, अमित के इधर भी कोई फीमेल, ठीक है। अमित नेबर नहीं है किसी मेल मेंबर का, ठीक है। अमित के फीमेल का नेबर हो जाएगा, ठीक है। मेल मेंबर का नेबर नहीं है तो किसका नेबर हो गया, फीमेल का। आजू बाजू दोनों लेफ्ट राइट दोनों साइड पे कौन आ जाएगा, फीमेल आ जाएंगे अमित के, ठीक है। Divya is not the neighbour of Charu, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, दिव्या क्या है, नेबर नहीं है किसकी, चारू की, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, दिव्या क्या है, चारू की पड़ोसी नहीं है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, Bhumi is not the neighbour of Kuhu, ठीक है। भूमि क्या है, नेबर नहीं है किसकी, कुहू की, ठीक है। मतलब भूमि यहाँ पे भी नहीं आएगी, यहाँ पे भी नहीं आएगी, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है, Bhumi is not neighbour of Kuhu, फिर भूमि लिखा है, फिर कुहू लिखा है, ठीक है। उसके बाद हु लिखा है, तो अब हु किसके लिए यूज़ हो गया, कुहू के लिए, ठीक है। Kuhu is a male member, ठीक है, मैंने बना लिया कुहू क्या है, एक मेल मेंबर है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, Faizal is female, Faizal female हो गया, ठीक है। अब फैज़ल देखो, अब यहाँ से क्या पता चला मुझे, फैज़ल क्या है, फीमेल है, फैज़ल फीमेल है। तो फैज़ल कहाँ आएगा, कॉर्नर पे आएगा कि मिड पे आएगा, ये कैसे पता चलेगा, ये इस लाइन से बिल्कुल क्लियर हो गया, ठीक है। फैज़ल एक फ़ीमेल है और मुझे इसने पहले बोल रखा है चारू एक फ़ीमेल है जो केवल मिडिल साइड पे बैठी है, ठीक है, और चारू के साथ तीन मेल मेंबर है, ठीक है, तीन मेल मेल मेंबर और चारू मिडिल साइड पे है। तो फैज़ल एक फ़ीमेल है, तो फैज़ल कहाँ जाएगा, कॉर्नर पे, ठीक है। फैज़ल कहाँ जाएगा, कॉर्नर पे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, फैज़ल एक फ़ीमेल है और एक ही फीमेल है चारू, वही मिडिल साइड पे बैठी है, तो बाकी के फीमेल कहाँ बैठी होंगी, कॉर्नर पे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, ये हमने बना लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, इतनी बातें समझ में आई। देखो चारू एक फीमेल है, चारू मिडिल साइड पे बैठी है, चारू एक फीमेल है, ये मिडिल साइड पे, और बाकी मिडिल साइड पे कौन है, तीन मेल मेंबर है, ठीक है, ये मिडिल पे बैठे हुए हैं। तो कॉर्नर पे कितने आ गए, एक फीमेल यहाँ पे आ गई तो दो फीमेल यहाँ पे आ जाएंगी, ठीक है। और इन दोनों फीमेल में से ही एक कौन है, फैज़ल है, ठीक है। इससे हमें ये पता चल गया, ठीक है। एक छोटी सी line Faizal is a female से हमने इतना कुछ सॉल्व कर लिया, ठीक है, कि कॉर्नर और मिडिल वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, देखो डी नेबर नहीं है सी का, ठीक है। चारू क्या है, मिडिल साइड पे बैठी, चारू के लिए अभी चार प्लेस है, ठीक है। और चारू क्या है, देखो चारू एक फीमेल है, चारू मिडिल साइड पे बैठी है, चारू के लिए चार जगह दिख रही है मुझे। और क्या बोल दिया है कि कोई भी फीमेल नेबर नहीं है फीमेल की, ठीक है, कोई भी फीमेल नेबर नहीं है फीमेल की। तो चारू यहाँ पे आएगी क्या फैज़ल के बाजू पे, नहीं आएंगी, ठीक है। चारू के लिए कौन सी प्लेस बची, दो प्लेस बची है, ठीक है, एक ये वाली और एक ये वाली, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक बार चारू को इधर लिख लेंगे, फिर एक डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है, ऐसे।
और एक बार चारू को हम कहाँ लिखेंगे, यहाँ पे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है आगे देखो, चारू एक फीमेल है तो यहाँ पे कौन होगा, मेल, यहाँ पे कौन होगा, मेल, यहाँ पे कौन होगा, मेल, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है इसमें, चारू एक फीमेल है तो बा-, बाकी मिडिल सेट पे कौन आ गया, मेल, ठीक है। चारू एक फीमेल थी तो हमने आजू बाजू मिडिल सेट पे क्या लिख लिया, मेल मेंबर लिख लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है इसमें देखो, चारू मिडिल सेट पे हो गया, ठीक है, चारू फीमेल थी, चारू मिडिल सेट पे थी, तीन मेल मेंबर थे, यहाँ तक का हमारा हो चुका है, ठीक है। और क्या लिख लेते हैं हम, बी नेबर नहीं है के का, इसको मैं इधर लिख लेती हूँ, ठीक है। बी नेबर नहीं है के का। अब क्या बोल रहा है, तीन फीमेल है, देखो तीन फीमेल है यहाँ पे इसने बोल रखा है, हमारी दो फीमेल आ चुकी है, तो अब एक फीमेल या तो यहाँ आएंगी या तो यहाँ आएंगी। और क्या बोला है, फीमेल नेबर नहीं है फीमेल की, तो एक फीमेल चारू के बाजू पे आएगी क्या, बिल्कुल नहीं आएगी, क्योंकि फीमेल फीमेल की नेबर हो जाएगी। तो हितेश क्या आ गया, एक फीमेल, ठीक है। तो ये क्या यहाँ पे कौन आ जाएगा, एक मेल मेंबर, ठीक है, चारू के बाजू पे भी एक मेल मेंबर। अब अगर मैं नीचे वाली साइड पे आऊँ तो यहाँ पे फीमेल, दो फीमेल हो चुकी है, फैज़ल और चारू। अब फीमेल के लिए कौन सी प्लेस बची, या तो ये या तो ये, और दोनों ही क्या है, चारू फीमेल फीमेल क्या हो जाएंगी, नेबर आ जाएंगी। तो ये वाला डायग्राम क्या हो जाएगा, गलत, ठीक है। ऊपर वाला डायग्राम हमारा क्या आ जाएगा, सही, और नीचे वाला क्या आ जाएगा हमारा, गलत। कैसे हुआ गलत समझ में?
देखो अब क्या बोल रहा है, बी नेबर नहीं है के का, बी सेकंड पे है ए के, ए नेबर नहीं है किसी फीमेल का और डी नेबर नहीं है सी का, ठीक है। अब मैं इसे क्या कर लेती हूँ, ये मेल फीमेल, एक मिनट, हाँ, ये मेल को अलग से लिख लेती हूँ, ठीक है। ये मेल है, ये भी एक मेल है, ठीक है, ये भी एक मेल मेंबर है, ठीक है। और क्या बोल रहा है देखो, अब इसमें क्या बोल रहा है, ए नेबर नहीं है कि ए नेबर है फीमेल्स का, ठीक है, ए नेबर किसका है, फीमेल का। तो अब ए यहाँ पे करूँगी तो ए के इस तरफ भी कोई मेल आ गया तो ए के बाजू पे मेल नहीं होना है, ठीक है। अगर ए यहाँ पे ले लूँ तो ए के, ए अगर यहाँ पे ले लूँ तो ए के इधर फिर मेल आ गया तो यहाँ पे भी नहीं आएगा, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे नहीं। अगर यहाँ पे ले लूँ तो फिर एक मेल आ गया, यहाँ पे भी नहीं। तो ए के लिए क्या बचा, यही प्लेस बची जिसके फैसल और हितेश दोनों क्या हैं, फीमेल नेबर हैं, ठीक है। ये समझ में आया, ए नेबर था दोनों फीमेल्स का, ठीक है। तो हमने क्या किया, ए को फीमेल्स के बीच में बैठा दिया, ठीक है। यहाँ तक की बातें समझ में आई, ये हमारा हो गया। अब क्या बोल रहा है, ए के सेकंड पे बी है, या तो बी यहाँ पे आएगा या तो बी यहाँ पे आएगा, ठीक है। बी नेबर नहीं है के का, तो बी यहाँ पे तो के का नेबर बन गया, तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, हट जाएगा, बी यहाँ पे आना नहीं है, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया हमारा, कम, ये भी हो गया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, डी नेबर नहीं है सी का, तो अब डी के लिए एक तो ये वाली प्लेस बची, एक ये वाली प्लेस बची, ठीक है। तो डी यहाँ पे ले लिया हमने, ठीक है। डी नेबर नहीं है सी का, तो डी यहाँ पे आ गया। तो बचा व्यक्ति कौन सा बचा, A B C D F G H K, A B C D F G बचा, ठीक है। कौन, गौरव, गौरव बचा, गौरव आ गया यहाँ पे, ठीक है। इससे क्या हुआ, हमारा ये Sitting Arrangement सॉल्व हो गया, ठीक है। इसमें एक दो की पॉइंट्स थे जिनसे हमने क्या किया, सॉल्व किया। एक था फेजल, क्या है, फीमेल है, ठीक है। फेजल क्या थी, फीमेल थी, और चारू जो थी बीच पे बैठी थी, तो आजू बाजू क्या थे, मेल थे, ठीक है। ये और क्या था, एक एक था ये, ए के बाजू पे कोई फीमेल सी बैठी है, ठीक है। इनसे क्या था, हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब जब तीन फीमेल आ गई तो डी का जेंडर क्या हो जाएगा, मेल, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, Sitting Arrangement बन गया, ठीक है। आप देख सकते हैं कि दो तीन की पॉइंट से ही हमने क्या किया, इसको क्या किया, पूरा सॉल्व कर लिया, ठीक है। ये इजी होता है, आप देख पा रहे होंगे, सिर्फ क्या रहता है, थोड़ा सा ध्यान लगाने की ज़रूरत रहती है, ठीक है। इस पे क्वेश्चन पे अगर हम इसमें जो जो ये, ये हमारा की पॉइंट दिया रहता है, अगर हम उस पर क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा ध्यान देते जाएंगे तो हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व कर पाते हैं, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं हम बिना किसी देरी के अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा अगर आप हिंदी पे सॉल्व करते होंगे तो, ठीक है। अगला हम लेके चलते हैं इंग्लिश पे, जिसमें मैं आप लोग को हिंदी पे ही समझा के सॉल्व करना सिखाऊंगी, ठीक है। तो चलिए चलते हैं इंग्लिश की तरफ। ये रहा इंग्लिश पे, ये आप एक नया क्वेश्चन देख रहे हैं, ठीक है। इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्या लिखा हुआ है, eight friends I J K L M N O P are sitting in a square table facing outside, ठीक है। अब फिर क्या है, ये स्क्वायर टेबल में बैठे हैं, आउटसाइड देख रहे हैं। हम चालू करेंगे यहाँ से, ठीक है। और क्या बोल रहा है, the person who sit third left of J, जो क्या है, बन-, वो बंदा जो जे की क्या है थर्ड लेफ्ट पे बैठा है, ठीक है, is second right of M. अब ये बोलने की कोशिश क्या कर रहा है, the person who sit third left of J, जो क्या है जे के थर्ड लेफ्ट पे है, ये कोई बंदा है मान लो एक्स वाई जेड, ठीक है, जे के जो थर्ड लेफ्ट पे है कोई बंदा, is second left right of M, यही बंदा क्या है एम के सेकंड राइट पे है, ठीक है। एक बंदा है कोई एक्स वाई जेड नाम का, ठीक है, हमें नहीं पता वो क्या है, जे के थर्ड लेफ्ट पे है और वही क्या है एम के सेकंड राइट पे है, ठीक है। मैंने मान लो जे को यहाँ लिख लिया, ठीक है, तो जो जे के क्या है थर्ड लेफ्ट पे कोई बंदा है, मतलब ये आपका राइट साइड, ये आपका लेफ्ट साइड, ठीक है। आप अपने आप को यहाँ पे रख के देख लीजिएगा, ठीक है। ये आपका राइट साइड और ये लेफ्ट साइड। थर्ड लेफ्ट पे कोई बंदा है, मतलब ये एक लेफ्ट आ गया, ये दूसरा लेफ्ट और एक ये तीसरा लेफ्ट, ठीक है। ये जो बंदा है हमें नहीं पता यहाँ पे कौन है, ये जो जे के थर्ड लेफ्ट पे है, क्वेश्चन कह रहा है कि जे के जो थर्ड लेफ्ट पे है, तीसरे बाएं पे है, वही बंदा एम के दूसरे राइट पे है। तो एम कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा कि यहाँ पे आएगा। अगर मैं यहाँ पे ले लूँ तो ये तो लेफ्ट साइड हो गया एम का, मतलब यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, मतलब यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे नहीं आएगा तो कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। समझ में आया इतना? यहाँ पे नहीं आएगा तो कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आएगा। तो अब मैं क्या करती हूँ, इसे लिख लेती हूँ। एम आ गया हमारा यहाँ पे, ठीक। इसने क्या बोला क्वेश्चन ने, ये बात समझ में क्या बोला इसने, जो जे के थर्ड लेफ्ट पे है वही बंदा एम के सेकेंड राइट पे है, ठीक है। द पर्सन, वो बंदा जो क्या है, who sit third left of J, जो क्या है जे के थर्ड लेफ्ट पे बैठा हुआ है ये बंदा, वही क्या है इस सेकेंड राइट ऑफ एम, वही एम के दाएँ दूसरे पे बैठा हुआ है, मतलब जे के तीसरे लेफ्ट पे और एम के सेकंड राइट पे क्या है सेम पर्सन बैठा हुआ है। इसका कहने का मतलब ये था, ठीक है। लैंग्वेज आप देख सकते हो कि इसने किस तरीके से घुमा के लिख दिया, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब हम क्या करते हैं, अब आगे पढ़ते हैं। क्या लिखा हुआ है, M is not the neighbour of any vowel. अब यहाँ पे मैंने सिर्फ ऐसे क्वेश्चन लिख दिया कि M is not neighbour of any vowel. Question पे आप लोग को ऐसे भी लिखा दे सकते हैं कि M is not the neighbour of that person whose name is starting with vowel, ठीक है। एम उस बंदे का पड़ोसी नहीं होगा जिसका नाम एक वॉवेल से स्टार्ट होता है, ठीक है। या फिर डायरेक्ट ऐसे भी बोल सकते हैं कि एम नेबर नहीं होगा किसी वॉवेल का, ठीक है। आपको दोनों तरीके से बोल सकता है, ठीक है। तो मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे, एम नेबर नहीं है किसी वॉवेल का, ठीक है। तो हम इसे नोट कर लेंगे, एम नेबर नहीं है वॉवेल का। अब वॉवेल यहाँ पे क्या क्या है, आई जे के एल एम एन ओ पी, ठीक है, ये दिया हुआ है। तो वॉवेल क्या हो जाएगा, आई और ओ, मतलब एम किसका पड़ोसी नहीं है, आई और ओ का, ठीक है। आई और ओ का एम क्या है, पड़ोसी नहीं है। अभी हम कुछ बता सकते हैं नहीं। अब हम चलते हैं आगे की तरफ, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, वॉवेल्स आर नेबर्स, मतलब आई नेबर है किसका, ओ का, ठीक है। अब आई और ओ यहाँ पे नहीं आना, आई और ओ यहाँ पे नहीं आना, ठीक है। तो आई और ओ के लिए कौन सी प्लेस बची, यहाँ पे अगर आई ले लूँगी तो इधर ओ लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी नहीं आना, ठीक है। यहाँ पे आई ओ आ सकता है, यहाँ पे आई ओ आ सकता है, यहाँ पे आई ओ आ सकता है, ठीक है। मतलब तीन प्लेस है जहाँ पे आई और ओ लिखा जा सकता है, ठीक है। आई नेबर है ओ का, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे ये, O sits opposite to the person, ठीक है। ओ किसके अपोजिट है, O sits opposite to the person who sit second left of M, जो क्या है एम की सेकेंड लेफ्ट पे है, ठीक है। ओ किसके अपोजिट है, जो क्या है एम के सेकेंड लेफ्ट पे। एम ये रहा, बाहर की ओर देख रहा है, ये क्या आ जाएगा लेफ्ट साइड, ये क्या आ जाएगा राइट साइड, ठीक है। तो एम के जो सेकेंड लेफ्ट पे, मतलब यहाँ पे जो बंदा बैठा है, एक फर्स्ट लेफ्ट आ गया, ये सेकेंड लेफ्ट आ गया। यहाँ पे जो बंदा बैठा है उसके अपोजिट पे ओ है, मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओ आ जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई। एम के जो सेकेंड लेफ्ट पे है, एम का ये क्या आ गया लेफ्ट साइड, ये फर्स्ट लेफ्ट आ गया, ये सेकेंड लेफ्ट आ गया, ठीक है। एम के जो सेकेंड लेफ्ट पे है उसके अपोजिट पे कौन है, ओ है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। हमने क्या बोल दिया, एम के जो सेकेंड लेफ्ट पे है, ये फर्स्ट लेफ्ट आ गया, ये सेकेंड लेफ्ट आ गया। एम के सेकेंड लेफ्ट पे उसके अपोजिट पे कौन आ जाएगा, ओ। अब ओ तो फिक्स हो गया हमारा, ठीक है, ओ तो क्या हो गया, फिक्स हो गया हमारा। और क्या बोल रहा था इसके पहले, इसने क्या बोला था, ये हमने बना लिया कि ओ अपोजिट है जो क्या है एम के सेकेंड लेफ्ट पे, ठीक है। यहाँ पे कोई बंदा है उसके अपोजिट पे ओ है, ठीक है। आई नेबर है ओ का, आई यहाँ पे आ सकता है या तो आई यहाँ पे आ सकता है। अब आई आएगा कहाँ पे, एम नेबर नहीं है आई और ओ का, तो आई यहाँ पे तो एम का नेबर हो गया, तो आएगा क्या, नहीं, तो आई कहाँ पे फिक्स हो गया, आई यहाँ पे फिक्स हो गया, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन हमने क्या की, लिख ली, ठीक है। इस सारी इन्फॉर्मेशन का हमने क्या हो गया, यूज़ कर लिया। अब क्या बोल रहा है आगे, O sits opposite to the person who sit second left of M आ चुका है। अब क्या बोल रहा है, के सिट एट कॉर्नर, ठीक है। के क्या है, कॉर्नर पे, हमें नहीं पता अभी के के बारे में कुछ भी, सिर्फ इतना पता है कि के क्या है, कॉर्नर पे है। Not the neighbour of I और एम। अब के किसका नेबर नहीं है, किसका नेबर नहीं है, आई का और एम का, ठीक है। तो यहाँ पे भी के नहीं आना, यहाँ पे भी के नहीं आना, यहाँ पे भी के नहीं आना, तो के के लिए एक ही प्लेस बची ये, ठीक है। के के लिए एक ही प्लेस बची ये। अब क्या बोल रहा है आगे, के क्या है, कॉर्नर पे है बोल दिया है, तो हम क्या करेंगे, के को कॉर्नर पे लिख लेंगे, ठीक है। तो ये तो नॉर्मली बन जाएगा हमारा, ठीक है। ये कॉर्नर पे आ गया तो ये स्क्वायर ऐसे बन गया, ठीक है, स्क्वायर बन गया। के क्या है, कॉर्नर पे आ गया। अब क्या बोल रहा है आगे, के कॉर्नर पे आ गया, नॉट नेबर ऑफ आई और एम। अब क्या बोल रहा है, एल सिट्स बिटवीन कॉन्सोनेंट्स, मतलब एल क्या है किसके बीच में, इधर भी कोई कॉन्सोनेंट है और इधर भी कोई कॉन्सोनेंट है, ठीक है। एल यहाँ पे ले सकती हूँ क्या, नहीं, यहाँ तो कॉन्सोनेंट है बट ओ क्या हो गया, वोवेल आ गया, मतलब यहाँ पे नहीं। एल यहाँ पे ले सकती हूँ क्या, जे तो कॉन्सोनेंट है पर आई क्या आ गया, वोवेल, तो यहाँ पे भी नहीं, तो एल के लिए एक ही प्लेस बची ये, ठीक है। के और एम दोनों क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो एल क्या आ गया, कॉन्सोनेंट के बीच पे आ गया, ठीक है। अब क्या बचा, N sit third right of P. अब एन क्या है, थर्ड राइट पे है किसके, पी के, तो पी अगर यहाँ पे लूँ तो इसका तो ये राइट साइड हो जाएगा, बाहर की तरफ फेस है, तो यहाँ पे आएगा क्या एन, नहीं। तो पी अगर यहाँ पे लूँ, पी के थर्ड राइट पे पी बाहर की ओर देख रहा है, तो ये क्या आ गया इसका राइट साइड, थर्ड राइट पे कौन है, एन है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एन लिख लेंगे, ठीक है। समझ में आया पी और एन कैसे आ गए, पी के थर्ड राइट पे एम था तो हमने क्या किया, इसको अरेंज कर लिया, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, अरेंजमेंट कंप्लीट हो गया, ठीक है। ये वाला इजी था, सिर्फ इस पे मैंने कॉन्सोनेंट और वोवेल का हमने क्या किया देखा, ठीक है, कॉन्सेप्ट कॉन्सोनेंट और वोवेल का। और एक हमने क्या देखा, एक बंदे को बीच में जो हमें नहीं पता एक्स वाई जेड की इधर और इधर से हमको अरेंजमेंट दी हुई थी, ठीक है।
तो चलिए अब हम यहाँ पे क्लास को एंड अप करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का सेशन आप लोग को पसंद आया होगा। और जब भी स्क्वायर पे आउटसाइड वाले क्वेश्चन आए तो आप हमेशा क्या करेंगे, अभी से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे सेशन को एंड अप करते हैं। कल फिर मुलाकात होगी स्क्वायर वाले इनसाइड और आउटसाइड वाले कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.